Hello everyone, this is Purwa and इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि DSPMU यानी कि Dr Shyama prashad mukharjee university, जिसे हम पहले Ranchi College के नाम से जाना करते थे, उसमें एडमिशन लेने का प्रोसेस क्या है, यहाँ का Fee Structure क्या है, साथ ही यहाँ कौन-कौन से courses प्रोवाइड किए जाते हैं। तो फ्रेंड्स, इससे पहले मैंने इस कॉलेज के बारे में, ये कॉलेज दिखता कैसा है, यहाँ का कैंपस कैसा है, यहाँ का कंप्यूटर लैब कैसा है, साइंस लैब कैसा है, अबाउट एवरीथिंग, लाइब्रेरी से लेकर, अ, एनसीसी, यहाँ के फैसिलिटीज़, सभी चीज़ों के बारे में ऑलरेडी बताया है और बहुत अच्छे से इस, अ, इसे मैंने वीडियो में दिखाया है। तो आप चाहो तो उसे, उस वीडियो को जाकर देख सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपका सवाल कि यहाँ एडमिशन लेने का प्रोसेस क्या है। तो जैसा कि हमने कुछ कॉलेजेस में देखा है कि वहाँ सबसे पहले वो लोग एंट्रेंस एग्ज़ाम कंडक्ट करवाते हैं, उसके बाद आपका सिलेक्शन लिस्ट निकलता है, उसके बाद वो लोग इंटरव्यू कंडक्ट करवाते हैं। तो यहाँ पे DSPMU यानी Ranchi College में ऐसा नहीं है, यहाँ पर आपका मेरिट लिस्ट यानी कि कट ऑफ निकलता है। एडमिशन के लिए आपको बस इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर जब भी इसका डेट आता है form भरने का, आपको form जाकर भरना होता है। इसके बाद उसमें आपको अपना जो ट्वेल्थ का मार्कशीट वगैरह, अगर आप pg में ले रहे हो तो ug का मार्कशीट जो है ये सब अपलोड करना होता है। जो भी डिमांडेड उनका डॉक्यूमेंट्स होता है उसको अपलोड करने के बाद आफ्टर सम डेज वो लोग आपका कट ऑफ लिस्ट निकालते हैं, जिसमें 2 3 4 5 ऐसे करके लिस्ट आता है। अगर उनके कट ऑफ के अकॉर्डिंग आपका मार्क्स उनका टच करता है या फिर उनको कट ऑफ को क्रॉस भी करता है तो आपका सिलेक्शन हो जाता है। और लिस्ट निकलने के बाद आपका रोल कोड जो है उस उनके कट ऑफ लिस्ट में आपका शो होता है, सिलेक्शन लिस्ट में। ओके, इसके बाद बात करें आपके courses की कि इस कॉलेज में कौन से डिपार्टमेंट्स यानी कि कौन-कौन से courses आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं। तो बात रही वोकेशनल डिपार्टमेंट की, तो यहाँ पर आपको बैचलर्स इन साइंस में कंप्यूटर एप्लीकेशन करवाया जाता है। बैचलर्स इन साइंस में अगेन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यानी कि आपका IT department है, then आपका इलेक्ट्रॉनिक्स है, स्कूल ऑफ एनवायरमेंटल साइंस है ईवीएस से, माइक्रोबायोलॉजी है, then again bsc में आपका nano science and nano technology है, then ba है जो काफ़ी डिमांड में है ये कोर्स। इसके बाद bachelors programme in film making है, bachelors programme in journalism and mass communication है, मास्टर्स ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन है यानी एमसीए भी है, देन एमएससी में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी अगेन, इसके बाद आपका LLM, BEd, MBA, MA in rural development, MA in public administration जैसे courses आपका वोकेशनल में आता है। ओके, अब इसके बाद बात करते हैं आपके सोशल साइंस यानी कि आपका आर्ट्स जो सेक्टर है, स्ट्रीम है, उसमें कौन-कौन से डिपार्टमेंट्स आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं यानी कि सब्जेक्ट। तो आपका है anthropology, economics, geography, history, mathematics, political science, psychology and sociology. तो सोशल साइंस के बाद अब आपका बात करें हम साइंस का, तो साइंस में आपका जो डिपार्टमेंट्स है वो है botany, chemistry, geology, mathematics, physics and zoology. इसके बाद अगेन आपका लैंग्वेज पेपर्स में ह्यूमैनिटीज़ में आपका देखा जाए तो आपका यहाँ पर बांग्ला, इंग्लिश, हिंदी, हो, खरिया, खोरठा, कुरमाली, कुरुक्स, मुंडारी, नागपुरी, पंचपरगनिया, ओडिया, फिलॉसफी, संस्कृत, संथाली और उर्दू में आपका यहाँ पर courses भी होता है, जिसमें आप ग्रेजुएशन और pg वगैरह और इसके बाद इसमें से डिग्री ले सकते हो। देन अगेन अब आपका यहाँ पर बात करें पीएचडी में तो आपका PhD in Bangla, PhD in English, in Hindi, in Sanskrit, in TRL, in Urdu, in botany, in chemistry, in geology, in mathematics, in physics, in zoology, in anthropology, in economics, in geography, in history, in philosophy, in political science, in, in psychology, in environmental science, in microbiology and in MCA and MSc IT. तो ये सारे courses हैं, यानी कि यहाँ पर इंटर को छोड़कर आपका ग्रेजुएशन लेवल यानी ug, pg, bed और पीएचडी के बहुत सारे courses अवेलेबल हैं। तो आपको किस में एडमिशन लेना है आप वो देख लीजिएगा। साथ ही यहाँ पर ug में अभी कॉमर्स ऐसा सुनने में आया है कि रिसेंटली यहाँ अभी इसके courses स्टार्ट हुए हैं, तो आप एक बार इसे कॉलेज आकर पता कर लीजिएगा। तो अब बात करें आपका यहाँ पर आपके फैसिलिटीज़ को लेकर, तो यहाँ पर आपके लिए ई लाइब्रेरी है, हॉस्टल्स फैसिलिटीज़ है, कैंटीन है जो अभी रिसेंटली खुला है, मेडिकल क्लिनिक है, हेल्थ क्लब है, वाईफाई कैंपस है आपका, बैंकिंग फैसिलिटीज़ भी है, गेस्ट हाउस भी है। साथ ही यहाँ पर आपका एनसीसी और एनएसएस का भी ट्रेनिंग दिया जाता है, तो आप इसे ज्वाइन कर सकते हो। साथ ही फिर स्टूडेंट यूनियन है, यहाँ पर आपका कॉन्वोकेशन होता है, आपको स्कॉलरशिप भी प्रोवाइड किया जाता है। तो अब बात करें आपके यहाँ पर courses की Fee Structure की कि आपके कौन से courses में कितना fee लगता है पर ईयर। तो देखिए यहाँ पर आपका कैटेगरी वाइज डिवाइडेड है, जैसा कि जनरल है, ओबीसी है, एसटी, एससी, एसटी है, देन बीपीएल का है। तो बीपीएल का यहाँ पर आपका ब्लैंक छोड़ा गया है। तो pg diploma in hospital management में आपका जनरल और ओबीसी में है 21,000, एससी एसटी का भी है 21,000। Then pg diploma in counselling and guidance and rehabilitation में है आपका 15,000 एंड लाइकवाइज एससी एसटी में 15,000। देन आपका ug के courses की बात करें तो आपका bsc कंप्यूटर एप्लीकेशन ऑनर्स में है आपका 10,000 एंड लाइकवाइज एससी एसटी में। इसके बाद आपका bsc in information technology honours में आपका 10,000 है। देन bsc इलेक्ट्रॉनिक्स ऑनर्स में भी आपका 6,000 है। फिर ba bachelors of business administration में आपका 10,000 है। Then bsc environmental science honours में आपका 10,000 है। bsc माइक्रोबायोलॉजी ऑनर्स में आपका 10,000 है। bsc nano science and nano technology में आपका 7,000 है। bed में आपका 75,000 है। इसके बाद बात करें आपकी पोस्ट ग्रेजुएट की तो एमसीए में आपका मास्टर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन में आपका 20,000 है। एमएससी इन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में आपका 20,000 है। एलएलएम मास्टर्स ऑफ लॉ में आपका 20,000 है। एमबीए में आपका 20,000 है। एमएससी एनवायरमेंटल साइंस में आपका 10,000 है। एमएससी माइक्रोबायोलॉजी में आपका 15,000 है। तो ये कुछ courses थे आपके साइंस डिपार्टमेंट से रिलेटेड। तो बाकी आपका जो ह्यूमैनिटीज़ एंड आर्ट्स वाले डिपार्टमेंट है इन इसका तो यहाँ पर आपके ऑफिशियल वेबसाइट पर नहीं दिया है, क्योंकि आपका जो हर साल इसका Fee Structure है वो चेंज होता है और हर साल एडमिशन के टाइम ही ये आपके ऑफिशियल वेबसाइट पर अपडेट होता है। तो फ़िलहाल तो मैंने आपको काफ़ी शॉर्ट में आपका Fee Structure, admissionprocess वगैरह के बारे में बताया है। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक बार जब आप, आ, आपका 2021 batch का न्यू एडमिशन form आ जाएगा तो मैं आपको इस चैनल पर आपको अपडेट कर दूंगी। साथ ही आपका जो न्यू Fee Structure है उसके बारे में बता दूंगी। साथ ही form के लिए आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर कैसे कैसे भरना है बड़े ही ईजी वे में मैं आपको बता दूंगी। तो स्टे कनेक्टेड, थैंक यू।